Ved Sansar में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि पीपल का पौधा घर में उगाना शुभ है या अशुभ। यूं तो पेड़-पौधों का हमारे जीवन में काफी महत्व होता है। पेड़-पौधे न सिर्फ हमें स्वस्थ रखने में मदद करते हैं बल्कि यह घर में पॉजीटिव एनर्जी भी बनाए रखते हैं। बता दें कि वास्तु और ज्योतिष के अनुसार पेड़-पौधों के शुभ प्रभाव से घर में सुख-समृद्धि का समावेश हमेशा बना रहता है। तो दोस्तों, आइए आगे जानते हैं कि पीपल का पौधा घर में होना शुभ होता है या अशुभ। वहीं कुछ पेड़-पौधे ऐसे भी होते हैं जो खुद ही कहीं भी उग जाते हैं और नकारात्मक शक्तियों को जन्म देते हैं। ऐसे ही एक पौधा है पीपल। जान ले कि पीपल का पौधा घर में रखने से अशुभता का संचार होता है। यह तो हम सब जानते हैं कि पीपल की छाया शीतलता प्रदान करती है, लेकिन सच यह भी है कि इसे घर में रखने से निर्जनता उत्पन्न होती है। यही नहीं, परिवार के सदस्य कभी तरक्की नहीं कर पाते हैं और आए दिन उन्हें नई-नई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। गौरतलब है कि अगर आपके घर के बाहर भी पीपल का पेड़ है या फिर उसकी छाया घर पर पड़ रही हो तो यह वंश वृद्धि में बहुत सारी अड़चनें पैदा कर सकती है और साथ ही वैवाहिक जीवन में क्लेश ला सकती है। बता दें कि ऐसा स्थान हमेशा निर्जन ही रहता है। दोस्तों, आइए हम जानते हैं अगर पीपल घर में उगाए तो क्या करना चाहिए। अगर भूल कर भी आपके घर में पीपल उगाता है तो उसे बिल्कुल भी ना काटें, क्योंकि ऐसा करने से आपके पितरों को कष्ट पहुंच सकता है तथा वंश वृद्धि की हानि हो सकती है। हालांकि किसी विशेष प्रयोजन से विधिवत नियमानुसार पूजन करने तथा यद्यपि पवित्र कार्यों के लक्ष्य से पीपल की लकड़ी काटने पर दोष नहीं लगता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें कि पीपल के पेड़ को अगर काटना बहुत जरूरी हो जाए तो उसे रविवार के दिन ही काटें। वहीं घर की पूर्व दिशा में पीपल का पेड़ लगा हो तो इससे घर में भय और निर्धनता आती है। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि पीपल के पेड़ में भगवान का भी वास होता है। दोस्तों, कहते हैं कि पुरानी कथाओं के अनुसार पीपल के पेड़ में सभी भगवान वास करते हैं। शायद इसी कारण पीपल के पेड़ को ब्रह्मा कहकर संबोधित किया जाता है। ऐसी मान्यता है कि पीपल के मूल में भगवान श्री विष्णु, तने में भगवान शिव और अग्रभाग में भगवान ब्रह्मा का निवास होता है। यही नहीं, सनातन धर्म में पीपल वृक्ष को देवों का देव भी कहा गया है।
तो दोस्तों, जैसे कि इस वीडियो में हमने आपको बताया कि पीपल का पौधा घर में उगाना शुभ है या अशुभ। अगर आपके घर में भी पीपल का पेड़ उगाता है तो आप इसे डायरेक्टली ना काटें, बल्कि पूरे विधिवत तरीके से या किसी पुरोहित से बात करके ही उसको काटें। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा, कृपया अपने फीडबैक हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि हम आगे भी आपको ऐसे बहुत से रोमांचक और रहस्यमय वीडियो दिखाते रहेंगे। तब तक के लिए आप बने रहिए Ved Sansar के साथ। हम जल्दी लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।